हेलो फ्रेंड्स, फिर एक बार आपका स्वागत है मेरे YouTube channel commerce with jitendra में। तो मैं फिर आपके लिए फिर एक बार लेकर आया हूँ न्यू वैकेंसी। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यार दोस्तों प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलो बढ़ते हैं आगे वीडियो में। तो जो हमारी ये वैकेंसी आई है, ये आई है हमारी National Highway Authority of India में, है ना। इसका नोटिफिकेशन कब आया? इसका नोटिफिकेशन आया 30 अक्टूबर 2021 को। तो इसमें सबसे पहला जो हमारा है कि हमारी स्टार्टिंग डेट हो रही है फॉर्म की, वो हो रही है हमारी 30/10/2021 को, मतलब सैटरडे को। और last date of the receipt of the application कब है? 29/11/2021। Last date of payment prescribe application fee 30/11/2021। और आप कोई गलती हो जाए अगर आपसे तो आप करेक्शन कर सकते हैं सेकेंड और थर्ड दिसंबर 2021 को तक। अब उसके बाद नेशनल टेस्टिंग एजेंसी और इसकी जो एग्जाम लेकर कराएगी वो क्या कौन सी कराएगी? नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कराएगी, National Highway Authority of India. तो हमारी जो पोस्ट का नाम है वो है deputy manager finance and account group A level 10 की, और इसका पे बैंड है 56,100 से लेके 1,77,500 प्लस ग्रेड पे 5400 का। तो इसमें नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है डिप्टी मैनेजर फाइनेंस अकाउंट की? टोटल नंबर ऑफ पोस्टें हैं 17, जिसमें आपकी अनरिजर्व कैटेगरी में है 6, एससी कैटेगरी में 3, एसटी में 1 और OBC norm clear non criminal में, लेकिन इसमें जो आपकी सेंट्रल लिस्ट में आते हों सिर्फ वही वाले, और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 2। तो आपकी डिप्टी मैनेजर फाइनेंस अकाउंट में जो हमारी देखो इसमें क्या है, जो पोस्ट का नाम है वो है deputy manager finance and account, और इसमें जो हमारी एज लिमिट रखी गई है वो 35 ईयर्स रखी गई है। Closing date of the advertisement, इसमें आपको रिलैक्सेशन मिलेगा एज में, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो रूल है जो हम अभी नीचे देखेंगे। क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस क्या चाहिए, तो देखो आपके पास बैचलर इन कॉमर्स यदि आपने B.COM किया है, और यदि B.COM नहीं किया है तो आपने चार्टेड अकाउंटेंट किया है, या फिर सर्टिफाई मैनेजमेंट अकाउंट या मास्टर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, या फिर आपने MBA किया है through regular from the recognise university और इंस्टीट्यूट, या member of any organise finance या account related service of the central government, और and 4 years experience in the financial accounting Four years experience in the financial accounting या फिर आपको बजटिंग या फिर इंटरनल ऑडिट या कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट या फंड मैनेजमेंट या disbursement in the organisation reported it should be include. इसमें लिखा है prior experience six month is a public sector undertaking और government organisation following double entry accounting system. तो आपके पास इसका और आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो एचओडी का होना चाहिए। उसके बाद हमारी एज रिलैक्सेशन, तो अब हमारी जो एज होना चाहिए वो थर्टी फाइव तो होना चाहिए, फिर हमें कैटेगरी के हिसाब से एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। जैसे कि आप शेड्यूल कॉस्ट में आते हैं तो आपको फाइव ईयर का रिलैक्सेशन मिलेगा। अदर बैकवर्ड क्लास में आते हैं जैसे कि आप ओबीसी में आते हैं तो थ्री इयर्स का। यदि candidate with three years continue service central government provide the post are same तो आपको फाइव ईयर का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। पर्सनल और domicile in the UT of Jammu Kashmir के हैं तो फाइव ईयर्स का मिल जाएगा आपको। और पर्सन डिसेबिलिटी है तो एस सी एस टी वाले को फिफ्टीन का, ओबीसी वाले को थर्टीन का और जनरल को टेन ईयर्स का मिल जाएगा। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट है सिटी, किन सिटी में आपको एग्जाम सेंटर मिलेगा। City of the exam centre जहाँ पर आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा तो अहमदाबाद, गांधीनगर, बेंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, इन जो आप देख लीजिए इनमें आपको मिल जाएगा। और आपको जो नोटिफिकेशन है वो मेरे डिस्क्रिप्शन में नीचे आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। सिलेक्शन प्रोसेस, तो for the post of the deputy manager in finance में क्या होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। इसमें आपका क्या होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सीबीडीटी कंडक्ट करवाएगा। और इस कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट इसमें पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड में both part will be hundred question आएंगे आपके। Qualify marks in the part second में thirty percent of the general OBC के लिए और एस सी एस टी के लिए twenty percent. One fourth ratio रहेगा, वन मार्क्स रहेगा, four one marks to be deduct in the four incorrect answer, मतलब आपका पॉइंट टू फाइव की आपके पास निगेटिव मार्किंग रहेगी। उसके बाद जब फाइनल लिस्ट बनेगी तो वन बाई थ्री का रेशो मिलेगा उसमें आपको। तो इसमें जो eighty percent marks obtain by the computer based test का मैक्सिमम टेन मार्क्स का जो वेटेज रहेगा।
ओनली B.Com के टू मार्क्स यदि आपने B.Com किया है, यदि आपने CA किया है तो फाइव मार्क्स, यदि B.Com प्लस CA किया है तो आपको सेवन मार्क्स, और B.Com और any two degree of the chartered accountant या सर्टिफाइड मैनेजमेंट अकाउंटेंट तो आपको टेन ईयर्स का और टेन मार्क्स रहेंगे आपके इंटरव्यू के। उसके बाद हमारा जो स्कीम ऑफ द एग्जामिनेशन क्या रहेगी ये समझ लीजिए आप। Scheme of the examination and syllabus for the post of the deputy manager in finance account में तो आपके हंड्रेड मार्क्स का एमसीक्यू रहेंगे, है ना, हंड्रेड मिनट का आपके पास ड्यूरेशन रहेगा। General English, general maths, general knowledge और reasoning of the mental ability. Second में हंड्रेड एमसीक्यू रहेंगे, ईच क्वेश्चन हंड्रेड मिनट आपको इसको मिलेगा। इसमें आपका पहला corporate accounting, income tax and corporate tax, cost accounting, practice of the auditing, management accounting, financial accounting, accrual accounting और बजटिंग। और question paper medium, question paper आपका english और hindi, english और hindi दोनों में रहेगा। उसके बाद आपकी एप्लीकेशन फ़ीस, तो as per application fees has not be charge S C, S T और पी डब्ल्यू डी और वुमन कैंडिडेट के लिए कोई भी फीस नहीं रहेगी। Therefore only male candidate from the following category have to pay the application fees. तो किसके लिए, जनरल और यदि ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तो पाँच सौ रुपये फीस रहेगी, फाइव हंड्रेड, और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए थ्री हंड्रेड। और आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं, आप ऑनलाइन अप्लाई, ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। वेबसाइट है आपकी requirement dot N T A dot N I C dot in पर या NHAI dot G O V dot in पर अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिए, और कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you very much.